मरकुस प्रचित सुसमचार तीसरा अध्याय और वे आराध नालाये में फिर गया और वहाँ एक मनुष्ट था जिसका हाथ सूख गया था और वे उस पर दोश लगाने के लिए उसकी घात में लगे हुए थे कि देखें वे सब्त के दिन में उसे चंगा करता है कि नहीं उसने सुखे हाथ वाले मनुष्ट से कहा बीच में खड़ा हो और उनसे कहा, क्या सब्द के दिन भला करना उचित है या बुरा करना, प्रान को बचाना या मारना, पर वे चुप रहे। और इश्यो अपने चेलों के साथ जील की ओर चला गया, और गलील से एक बड़ी भीड उसके पीछे हो ली, और यहुदिया, और यरुशलेम, और इदूमिया से, और यर्दन के पार, और सूर और सैदा के आसपास से एक बड़ी भीड यह सुनकर, कि वे कैसे अचम्भे के काम करता है, उसके पास आई, और उसने अपने चेलों से कहा, भीड के कारण, एक छोटी नाव मेरे ले तयार रहे, ताकि वे मुझे दबा न सकें, क्योंकि उसने बहुतों को चंगा किया था, इसलिए जितने लोग रोग से ग्रसित थे, उसे छूने के लिए उस पर गिरे पड और उशुद आत्माएं भी, जब उसे देखती थी, तो उसके आगे गिर पड़ती थी, और चिला कर कहती थी, कि तू परमेश्वर का पुत्र है, और उसने उन्हें बहुत चिताया, कि मुझे प्रगट न करना, फिर वे पहार पर चढ़ गया, और जिन्हें वे चायता था, उन्हें अपने पास बुलाया, और वे उसके पास चले आए, तब उसने बारह पुरशों को न्यूक्त किया, कि वे उसके साथ साथ रहें, और वे उन्हें भेजे कि पचार करें, और दुश्टात्माओं को निकालने का अधिकार रखें, और वे ये हैं, शमौन जिसका नाम उसने पत्रस रखा और जब्दी का पुत्र याकूब और याकूब का भाई युहन्ना जिसका नाम उसने बुआ नर्गिस अर्थात गरजन के पुत्र रखा और अंद्रियास और फिलिपुस और बरतुलमई और मत्ती और थोमा और हलफई का पुत्र याकूब और तद्दी औ खटी हो गई कि वे रोटी भी न खा सके। जब उसके कुटुम्यों ने यह सुना, तो उसे पकड़ने के लिए निकले, जोंकि कहते थे कि उसका चित ठिकाने नहीं है। और यदि किसी राज में फूट पड़े, तो वे राज क्योकर स्थिर रह सकता है। और तब उसके घर को लूट लेगा। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मनुश्यों की संतान के सब पाप और निंदा जो वे करते हैं क्षमा की जाएगी। परंतु जो कोई पवित्रात्मा के विरुद निंदा करे, वे कभी भी क्षमा न किया जाएगा। बरं वे अनन्त पाप का अपराधी ठहरता है। क्योंकि वे यह कहते थे कि उसमें अशुद आत्मा हैं, और उसकी माता और उसके भाई आए, और बाहर खड़े होकर उससे बुलवा भेजा, और भीर उसके आसपास बैटी थी, और उन्होंने उससे कहा देख, तेरी माता और तेरे भाई बाहर तुझे ढूनते हैं। उसने उन्हें उत्तर दिया कि मेरी माता और मेरे भाई कौन हैं, और उन पर जो उसके आसपास बैटे थे, द्रश्टी करके कहा, देखो, मेरी माता और मेरे भाई ये हैं, क्योंकि जो कोई परमेश्र के इक्षा पर चले, वही मेरा भाई और बहिन और माता हैं।